हेलो एवरीवन, आज है 17 सितंबर और आज इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं NBCC India के बारे में। देखो, सरकारी कंपनी है ये, साठ रुपए का शेयर है, कंस्ट्रक्शन सेक्टर से जुड़ी हुई कंपनी है और पिछले कुछ दिनों में आग की तरह तेजी पकड़ी है इसने। एक महीने में 27% की बड़ी रफ्तार है। बातचीत करेंगे इस वीडियो में कि भैया जो तेज़ी आई है उसके मायने क्या है और आउटलुक कैसा है इसका लॉन्ग टर्म शॉर्ट टर्म का। देखिए, वीडियो को शुरू करूँ उससे पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ अभी इसे सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आगे भी बहुत सारे वीडियोस हैं जो आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेंगे। तो देखिए, NBCC India साठ रुपये का शेयर, एक महीने में बेहतरीन तेज़ी, एक साल में भी देखोगे तो अस्सी परसेंट का ग्रोथ है। एक्चुअली में पैसा इसने डबल करके दिया है पिछले छः महीने में। इकतीस रुपये का शेयर था ये, इकतीस रुपये का था अट्ठाईस मार्च को, और उसके और अभी देखा जाए तो साठ रुपये से भी ऊपर जा चुका है। तो बेहतरीन तेज़ी कह सकते हैं कि देखने को मिली है, पिछले छः महीने में देखने को मिली है। लेकिन एक चीज़ याद रहे, जब भी इसने रफ्तार पकड़ी है ना, जब भी इसने तेज़ी दिखाई है, करेक्शन बना है, तेज़ी दिखाई है, करेक्शन बना है, तो आगे भी एक्सपेक्टेड है, खास करके जिस रेंज पर अभी है साठ से पैंसठ का जो रेंज है, एक रेजिस्टेंस वहां पर है ज़रूर, जो इसको नीचे की तरफ मतलब जो तरफ है वो ड्रैग कर सकता है। अभी जो खबरें है वो अच्छी आ रही, जिसके चलते शेयर में तेज़ी है। अभी हाल फिलहाल में ही एक खबर आई थी कि स्टील अथॉरिटी ऑफ इंडिया की तरफ से इनको एक बड़ा ऑर्डर मिला था, जिसके चलते तेज़ी आ गई। यहाँ पर एक सौ अस्सी करोड़ रुपए का जो ऑर्डर था वो इनको मिला था। और देखो, अभी पता है गवर्नमेंट में क्या चल रहा है, गवर्नमेंट कंपनियों में क्या चल रहा है, एक दूसरे को ऑर्डर दे रहे हैं, ठीक है, एक दूसरे को करोड़ों करोड़ों के ऑर्डर्स मिल रहे हैं, जिसके चलते तेज़ी आ रही है। और भेल में भी अगर आप देखोगे तो यही हुआ है, कई सारी गवर्नमेंट कंपनी की तरफ से ऑर्डर मिला, शेयर भाग गया। यहाँ पर यहाँ पर भी ऐसा ही हो रहा है, एक ऑर्डर आया, अभी शेयर रफ्तार पकड़ता हुआ नजर आ रहा है। वॉल्यूम्स भी अगर आप देखोगे तो ढाई करोड़ से भी ज़्यादा के शेयर्स ट्रेड हुए थे फ्राइडे को, बड़ी क्वांटिटी में शेयर ट्रेड हो रहे हैं। और देखो अभी ना सरकारी कंपनियां ट्रेंड में हैं, सरकारी कंपनियों की भैया मज़े हो रहे हैं यहाँ पर। अगर आप देखोगे तो according to money control user हर कोई कह रहा है खरीदारी करो, हंड्रेड परसेंट लोग according to money control user. Numbers अगर आप देखोगे तो ये थोड़े से कुछ अलग बयान करते हैं। हालांकि पहले डिक्लाइन मोड शुरू हुआ था, अभी इंक्रीज मोड शुरू हुआ है। अगर हम एनुअल परफॉर्मेंस देखेंगे तो, अगर क्वार्टरली परफॉर्मेंस देखेंगे तो ठीक है, मतलब डिक्लाइन आया था अभी लास्ट क्वार्टर में, मतलब ग्रोथ नहीं कह सकते उतनी बड़ी, लेकिन उससे पहले बढ़ना भी शुरू हुआ था। जून में डिक्लाइन था, अभी सितंबर में देखेंगे कि इसके नंबर कैसे आएंगे। देखो अच्छे आएंगे ऐसे उम्मीद मैं करता ज़रूर हूँ। जहाँ तक प्रॉफिट अगर हम देखें तो ये थोड़ा सा इंप्रूव हुआ ज़रूर है। पहले क्या था कि अच्छे प्रॉफिट्स नहीं थे, पिछले चार क्वार्टर में अगर आप देखो तो एटलीस्ट अच्छा नंबर्स प्रॉफिट देखने को मिल रहा है। लेकिन देखो यार, अभी जिस तरीके से वैल्यूएशन इसको दिया गया है, अब इससे एक्सपेक्टेशन भी बढ़ी है। इसका पी रेशियो इकतीस का है, सेक्टर पी पैंतालीस का है, सस्ता अभी भी कह सकते हो, लेकिन कोई भी एनालिस्ट बाइंग रिकमेंडेशन नहीं दे रहा है, क्योंकि जिस लेवल पर है ये थोड़ा सा महंगा है, ठीक है, आप इसको इनकार नहीं कर सकते। यहाँ पर शेयर होल्डिंग के बारे में भी अगर हम देखेंगे तो प्रमोटर के पास sixty one point seventy five percent की होल्डिंग है। प्रमोटर कौन है? गवर्नमेंट है यहाँ पर।
Three point twenty four percent mutual fund के पास है, seven point eleven percent domestic के पास है, three point eighty four percent F I लेकर बैठे हैं। रिटेल और अदर की मिलाकर twenty four point zero six percent की होल्डिंग देखने को मिल रही है, जिनमें से रिटेल इन्वेस्टर 19.41% की होल्डिंग लेकर बैठे हैं। देखिए ओवरऑल मैं ये कहूँगा कि मुझे कंपनी पसंद थी, लेकिन जब सस्ते वैल्यूएशन के ऊपर था, जब से जब ये सस्ते प्राइस पे था। अगर आप मेरे चैनल को रेगुलर फॉलो कर रहे हो तो जब भी आपको 30 से 40 के बीच में मिल रहा था, कई सारे मेरे वीडियोस भी थे कि हाँ यहाँ पर मौके बन रहे हैं, लेकिन अभी ये 60 रुपए की रेंज पर है। यहाँ पर मैं कहूँगा कि शायद अब प्रॉफिट टेकिंग के भी मौके बीच बीच में आपको नज़र आ सकते हैं। और, और, और अगर देखा जाए तो ऑलरेडी हमने स्मॉल कैप और मिड कैप में एक बढ़िया सी तेज़ी देखी है, तो मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूँ कि बीच बीच में प्रॉफिट टेकिंग आ सकता है। जैसे कि अभी हाल फिलहाल में जब एक दिन में बड़ी गिरावट आई थी और खास करके स्मॉल कैप और मिड कैप में बड़ा करेक्शन आया था, तो 60 से ये सीधा 55 से भी नीचे चला गया था शेयर। वापस अटेम्प्ट किया, वापस तेज़ी दिखा दिया, डेफिनेटली अच्छी बात है ये। और वजह भी है खबरों, खबर की वजह से कि वह सेल से बड़ा ऑर्डर मिला। तो देखो आगे एक्सपेक्टेड ज़रूर है कि इस कंपनी को कुछ ऑर्डर्स मिलते नज़र आ जाएंगे, कुछ सरकारी कंपनियों की तरफ से ही मिलते हुए नज़र आएंगे, गवर्नमेंट की तरफ से भी मिलते हुए नज़र आएंगे। लेकिन जो इलेक्शन वाला टाइम होगा ना, मुझे लगता है कि उस टाइम पर शायद कोई उतने बड़े प्रोजेक्ट अनाउंस नहीं होंगे, तो उस दौरान यहाँ पर आपको एक प्रॉफिट टेकिंग देखने को मिलेगी। एनबीसीसी मुझे लगता है कि गिरावट वाला माहौल अभी यहाँ से बन सकता है, क्योंकि ऑलरेडी बहुत बड़ी तेज़ी इसने दिखा दी है। और मुझे लगता है कि जो बाइंग के मौके वो 50 रुपये के नीचे मुझे लगता है कि वहाँ पर बन सकते हैं। अब काफ़ी लोग इससे अग्री भी करेंगे, काफ़ी लोग नहीं भी करेंगे, लेकिन मैं एक चीज़ कहूँगा कि यार देखो कंपनी अच्छी है, लेकिन देखा जाए तो वैल्यूएशन भी मैटर करता है और रेजिस्टेंस भी मैटर करता है। देखो खबरों की वजह से शेयर भागे ज़रूर, लेकिन चार्ट को आप इग्नोर नहीं कर सकते, ठीक है, चार्ट को आप इग्नोर नहीं कर सकते। और मैं यही कहूँगा आपसे कि नज़र रखिएगा इस कंपनी के ऊपर, अगर वापस से करेक्शन बनता है, अगर वापस 50 रुपए के आसपास उससे नीचे जाता है, डेफिनेटली तब वहाँ पर बाइंग के मौके आपको नज़र आएंगे। और देखो सरकारी जो कंपनी है उसमें रिवर्सल आ रहा है, ये अच्छी बात है कि सरकारी कंपनी अब, अब अच्छा परफॉर्म कर रही है, अब पहले की तरह अंडर वैल्यूड नहीं रह रही है, तेज़ी आ रही है, एक अच्छी बात है। लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि किसी भी हाई लेवल पर जाके आप खरीदारी कर लो। ऑलरेडी पिछले 6 महीने में पैसा डबल हो चुका है, तो बीच में थोड़ा बहुत करेक्शन एक्सपेक्टेड है, खास करके स्मॉल कैप और मिड कैप ने जिस तरीके से अंधाधुन बैटिंग करी है, बीच में थोड़ा बहुत रुकना चाहिए और उसी जब ये गिरावट आएगी मौके बन सकते हैं वहाँ पर। यहाँ से मुझे लगता है कि रिस्क ज़्यादा है, रिवॉर्ड कम है, तो इसीलिए मैं कहूँगा कि वेट करें और थोड़े से करेक्शन आएंगे तब मौके बन सकते हैं। बाकी मर्जी आपकी है। वीडियो को यहीं पे एंड करूंगा। पसंद आया हो तो लाइक करें, शेयर करें। चैनल अगर पहली बार है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें। और NBCC India के बारे में आप क्या सोचते हैं वो भी आप मुझे कमेंट में लिख कर बता सकते हैं। Thank you.